Hello everyone, welcome back. तो इस लेक्चर में मैं आपको बिल्कुल एक सुपर ट्रिक बताने वाली हूँ on how to find lone pairs and bond pairs of electrons in case of any molecule और आयन। ठीक है, तो ये टॉपिक है आपका chapter 4 केमिकल बॉन्डिंग से। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पर हमने एलिमेंट्स लिखे हैं तो इनके जो ग्रुप नंबर्स है, तो ग्रुप नंबर्स क्या है इनके, ग्रुप नंबर इसका है 1 2 3 4 5 6 7 8। तो ये एस ब्लॉक के हैं, ये पी वाले हैं, ये तो आपको पता होगा। अब क्या है इसके ग्रुप नंबर्स जो भी है उतने इनमें क्या होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं, उतने ही इनमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, न्यूट्रल एटम में। और दूसरी बात होती है कि इनकी वैलेंसी कितनी होती है, तो देखो कार्बन तक, अब बात करते हैं हम वैलेंसी की, ठीक है। तो देखो जो लिथियम है उसकी वैलेंसी कितनी है, जितने ही इसमें ग्रुप नंबर है वो ही इसकी वैलेंसी होती है। वैलेंसी का क्या मतलब है, यहाँ पर वैलेंसी का मतलब है कि कितने ये, अ, कोवलेंट बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। तो इसकी वैलेंसी 1 है। बेरिलियम कितने बनाता है, 2, और बोरोन की 3 रहेगी और कार्बन की 4 रहेगी। तो अप टू कार्बन क्या होगा, अप टू कार्बन कितना रहना है, जितना ग्रुप नंबर है, जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, आप इस तरह से समझ सकते हो, उतने ही इनकी वैलेंसी रहनी है, ठीक है, अप टू कार्बन। अब कार्बन के बाद क्या होता है, जो वैलेंसी होती है वो कितनी होती है, या मैं शॉर्ट में आपको समझाऊं तो वैलेंसी उतनी होती है जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नीडेड है टू कंप्लीट द ऑक्टेट। तो 8 पूरा करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन नीड है उतने ही उसकी वैलेंसी हो जाती है कार्बन के बाद। तो नाइट्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स 5 है, 5 में कितना ऐड करें कि 8 बन जाए, दैट मीन्स 3। तो नाइट्रोजन की जो वैलेंसी है दैट मीन्स वो है 3। या फिर आप ये भी कर सकते हैं, कार्बन के बाद आपको क्या करना है, 8 माइनस ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करोगे, 8 माइनस ऑफ 6, और यहाँ पर क्या करोगे, 8 माइनस ऑफ 7, और यहाँ पर 8 माइनस ऑफ 8। तो यहाँ पर जो वैलेंसीज आती है वो कितनी है, यहाँ पर 3 है, ऑक्सीजन के केस में आ जाती है 2, फ्लोरीन के केस में 1 और नियॉन के केस में आ जाती है ये 0, ठीक है। तो क्या क्या, अ, वैलेंसीज आई है आपके पास, लिथियम के लिए 1, बेरिलियम के लिए 2, बोरोन कार्बन के लिए 3 एंड 4 रिस्पेक्टिवली। और कार्बन के बाद देखो कार्बन तक क्या होगा, जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है या फिर कह सकते हो जितना ग्रुप नंबर है उतनी ही वैलेंसी है, बट आफ्टर कार्बन क्या हो जाएगा, 8 में से आपको वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को या फिर ग्रुप नंबर को माइनस करना है, तो इसके लिए आ जाती है 3 2 1 एंड 0। बिल्कुल ही सिंपल है, ठीक है। बस ये दो चीज़ें अगर आपको आ गई, फर्स्ट की उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, अ, कितने हैं, दैट मीन्स ग्रुप नंबर कौन सा है, दूसरी बात कि कितनी वैलेंसी है। इसके बाद आप बहुत easily lone pairs and bond pairs निकाल पाओगे, ठीक है।
अब मैं आपको फॉर्मूला बताने वाली हूँ कौन सा हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले lone Pair के लिए, ठीक है, lone Pair के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हो? Lone Pair ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर आपने निकालने हैं तो उसके लिए आप फॉर्मूला यूज़ करते हो valence electrons, valence electrons of the central atom. C, C denote करता है कि जो सेंट्रल एटम है, क्योंकि देखो Lone Pair किस पे निकाल रहे हैं हम, सेंट्रल, तो ये जो फॉर्मूला है उससे निकलते हैं lone pair on central atom. तो सेंट्रल एटम में क्या करना है, उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, प्लस माइनस यहाँ पर वो करना है जो चार्ज अगर हुआ आयन के केस में आपने साथ में प्लस माइनस यहाँ पर क्या करना है, चार्ज के अकॉर्डिंग चार्ज प्लस माइनस नहीं करना है, इलेक्ट्रॉन्स को प्लस माइनस करना है अकॉर्डिंग टू द चार्ज, ठीक है, वो आयन के केस में हम देख लेंगे। उसके बाद क्या करना होता है आपको, माइनस करोगे आप, ध्यान से देखना यहाँ पर, सबसे पहले number of bonded atoms, number of bonded atoms, ठीक है, कितने एटम्स सेंट्रल एटम से बॉन्डेड है उनका नंबर और उसको मल्टीप्लाई करना है from its, its valency. Its valency का क्या मतलब है कि जो एटम है, जो बॉन्डेड एटम है, इसकी वैलेंसी से नहीं, बॉन्डेड एटम की ही अपनी वैलेंसी से उसको मल्टीप्लाई कर देना है, और क्योंकि हम पेयर की बात कर रहे हैं तो डिवाइड कर देंगे हम टू से। तो ये फॉर्मूला है, इससे आप बहुत easily lone pair of electron on central atom निकाल सकते हो, ठीक है। So this is our formula for lone pair. अब Bond pair के लिए क्या करेंगे, Bond pair के लिए, Bond pair के लिए बहुत सिंपल है, जितने आपके बॉन्डेड, जितने भी आपके बॉन्डेड एटम्स है सेंट्रल एटम के साथ, वही आपका क्या हो जाता है, Bond pair होता है। तो क्या है, number of atoms linked to, linked to central atom, ठीक है, सेंट्रल एटम से जितने भी एटम्स लिंक्ड है वो Bond pair होता है उसका सेंट्रल एटम का, ठीक है। तो Bond pair कैसे निकलते हैं, बहुत ही ईजी है, जितने ही भी आपको एटम्स दिखाई दे रहे हैं डायरेक्टली वही नंबर होता है, ठीक है। अब प्रैक्टिस करते हैं तभी ये फॉर्मूला आपको क्लियर होगा। तो पहले मैं बेसिक से स्टार्ट करती हूँ, वाटर मॉलिक्यूल से ज़रा हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हम स्टार्ट करते हैं वाटर से। तो वाटर के लिए हमें क्या करना है, वाटर के लिए हमें Lone Pair भी निकालने हैं एंड Bond pair भी निकालने हैं। सो फॉर्मूला क्या था, सबसे पहले हमें Lone Pair देखने हैं ऑन द सेंट्रल। अब सेंट्रल कौन सा होता है, तो हमेशा याद रखना जो लेस इन नंबर है ऑब्वियसली वो ही सेंट्रल है। तो यहाँ पर सेंट्रल एटम कौन सा है, यहाँ पर सेंट्रल एटम है ऑक्सीजन, ठीक है। तो ऑक्सीजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, अब देखो कहाँ पर है ये, ग्रुप नंबर सिक्स में है, तो इसका कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास, सिक्स। तो हम यहाँ पर राइट करेंगे, Lone Pair हम निकाल रहे हैं इक्वल्स टू Valence electrons on central that is six minus number of bonded atoms, कितने बॉन्डेड एटम्स है, टू, ठीक है, two into its valency. Its valency मतलब हाइड्रोजन की वैलेंसी, तो हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी है, जितना उसका ग्रुप नंबर है, ठीक है, और उसका जितने उसमें इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। हाइड्रोजन के केस में क्या हो जाएगा, या फिर आप ग्रुप नंबर भी कह सकते हो, हाइड्रोजन लिथियम के ऊपर ही है, ठीक है। तो इसका आ जाता है वन, वैसे भी इसमें ओनली वन ही इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसकी वैलेंसी वन ही है, ठीक है। तो यहाँ से डिवाइडेड बाय टू आप कर लेते हो, तो six minus two four, four divided by two equals to two. तो यहाँ पर lone pairs कितने आ गए आपके पास, lone Pair आ गए टू, और Bond pair कितने हो गए, Bond pair के लिए सबसे आसान चीज़ number of atoms linked to the central atom, central atom से जितने भी नंबर ऑफ एटम्स लिंक्ड है, तो यहाँ पर कितना नंबर है ये हाइड्रोजन का टू, तो डायरेक्टली आ जाता है Bond pair ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं टू, तो ये आपके lone Pair और Bond pair आ गए in case of water molecule, ठीक है। तो इस तरह से हम lone Pair Bond pair निकालते हैं। सेकंड एग्जाम्पल करते हैं ज़रा। सेकंड एग्जाम्पल में हम लेंगे एक थोड़ा सा डिफ़िकल्ट एग्जाम्पल लेते हैं, एस ओ टू का सल्फर डाइऑक्साइड का हम एग्जाम्पल लेते हैं, उससे आपको ये फॉर्मूला ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कैसे यूज़ करना है, ठीक है। हमें क्या करना है, यहाँ पर lone Pair निकालने हैं। Lone Pair निकालने के लिए सल्फर का हमें क्या करना है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं। अब आप कहोगे सल्फर कहाँ आता है, तो आपको पता होना चाहिए ऑक्सीजन के बिल्कुल नीचे सल्फर आता है, तो उसका भी ग्रुप नंबर क्या है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आप कह सकते हो, या फिर इसकी जगह आप ग्रुप नंबर भी लिख सकते हो। तो ग्रुप नंबर कितना है, ऑक्सीजन के नीचे सल्फर है, दैट मीन्स वो इसी ग्रुप में आ रहा है, सो इसके लिए हम यूज़ करेंगे सिक्स माइनस कितने बॉन्डेड एटम्स है, टू ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर माइनस टू करेंगे into its valency. Its valency मतलब यहाँ पर ऑक्सीजन जो बॉन्डेड एटम है उसकी वैलेंसी कितनी है, तो देख लेते हैं ज़रा। ऑक्सीजन के केस में कभी भी आपको यहाँ पर कार्बन से आगे वैलेंसी निकालनी हुई तो आप कैसे निकालोगे, एट में से माइनस करना है आपको ग्रुप नंबर या फिर कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए टू कंप्लीट द ऑक्टेट, तो सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, सिक्स को टू इलेक्ट्रॉन्स चाहिए टू कंप्लीट द ऑक्टेट, तो यहाँ पर जो वैलेंसी ऑफ ऑक्सीजन होती है वो टू है। बाकी आप डायरेक्टली भी इनको लर्न कर सकते हो कि ऑक्सीजन की वैलेंसी वैसे भी टू होती है, ठीक है। Divided by two, two two four, six minus four two, two divided by two equals to one. So यहाँ पर lone Pair ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं आपके वन, और Bond pairs कितने हैं ज़रा बताओ, Bond pair कितने होंगे, जितने नंबर ऑफ एटम्स लिंक्ड है यहाँ पर, ठीक है, कितने नंबर ऑफ एटम्स लिंक्ड है सेंट्रल एटम से, दो ऑक्सीजन लिंक्ड है, तो डायरेक्टली Bond pair आ जाते हैं टू, Bond pair तो बहुत इजीली निकल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप lone Pair और Bond pairs निकाल सकते हो बहुत ही आसानी से। एक और एग्जाम्पल देखते हैं।
नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं ज़रा हम आ, हम लेते हैं पी ओ फॉस्फेट का P O four three negative, ठीक है। फॉस्फेट का ज़रा देख लेते हैं किस तरह से इसमें lone pair and bond pair निकलते हैं। Lone Pair के लिए क्या करना है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, फॉस्फोरस कहाँ आता है आपको पता होना चाहिए, पीरियोडिक टेबल आपको ध्यान होना चाहिए। नाइट्रोजन के नीचे आता है फॉस्फोरस और कौन से ग्रुप में पड़ रहा है, फिफ्थ ग्रुप में, ठीक है। तो फिफ्थ ग्रुप आ जाता है यहाँ पर, तो फाइव कर देंगे, five minus four times oxygen, ठीक है। अब देखो ध्यान से देखो, ये आयन है, तो आयन के केस में मैंने क्या बताया था आपको कि यहाँ पर जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स लिखने हैं उसमें प्लस माइनस इलेक्ट्रॉन्स करने हैं अकॉर्डिंग टू द चार्ज. अब यहाँ पर हम मॉलिक्यूल के साथ डील कर रहे थे, दिस इज आर आयन, तो यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कैसे लिखेंगे, lone pair equals to valence electrons कितने होते हैं फॉस्फोरस के, फाइव, क्योंकि ये नाइट्रोजन के नीचे है तो फाइव लिख लेंगे। साथ ही साथ थ्री माइनस क्या रिप्रेजेंट करता है, थ्री माइनस, माइनस का मतलब होता है कि तीन इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, ठीक है। थ्री नेगेटिव का मतलब है तीन इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा है सेंट्रल एटम पे, तो हम यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स में थ्री इलेक्ट्रॉन्स को प्लस कर देते हैं। This is very very important example, ठीक है। तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स हम यहाँ पर इसमें प्लस कर देंगे, माइनस, बाकी अपना फॉर्मूला सेम रहेगा। तभी मैंने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पे यहाँ पर प्लस माइनस लगाया है, क्योंकि आयंस के केस में प्लस माइनस यहाँ पर करना होगा। Now number of bonded atoms, कितने एटम्स बॉन्डेड है, फोर एटम्स, तो यहाँ पर फोर एटम्स बॉन्डेड है और इनकी, इन एटम्स की वैलेंसी कितनी होती है, ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी होती है, टू होती है। अब तो आपको लर्न भी हो गया होगा, डिवाइडेड बाय टू। तो इस तरह से फॉर्मूला लगाएँगे, फाइव प्लस थ्री कितना हो गया, eight, eight minus two, four two ज़ा eight, eight minus eight divided by two, that means lone pair कितने आ गए यहाँ पर, जीरो। Lone Pair यहाँ पर जीरो आ गए और Bond pair कितने आएँगे, Bond pair, Bond pair कितने हो गए यहाँ पर, चार, चार यहाँ पर ऑक्सीजन लगे हैं सेंट्रल एटम पे, तो Bond pair हो गए यहाँ पर आपके फोर, ठीक है। तो इस तरह से हम lone pair and bond pair निकालते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो देखो ये जो फॉर्मूला है इससे आपको बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत ही आसान हो जाता है Lone Pair निकालना, Bond pair निकालना, और आगे इसी की हेल्प से आप शेप भी प्रेडिक्ट कर सकते हो। किसी और लेक्चर में मैं वो प्रैक्टिस करवाऊंगी आपको। एक लास्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, बी आर एफ फाइव, ठीक है, बी आर एफ फाइव, इसमें आपको lone pair and bond pair of electrons निकालने हैं। तो Lone Pair के लिए वही फॉर्मूला। अब देखो जो ब्रोमीन है वो कहाँ पर आता है, हेलोजन है, फ्लोरीन के नीचे आता है, तो फ्लोरीन कौन से ग्रुप में है, सेवेंथ है, ठीक है। तो ये भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, सेवन है, प्लस माइनस कुछ नहीं है, तो हम आगे बढ़ेंगे। माइनस कितने नंबर ऑफ बॉन्डेड एटम्स है, फाइव है, और उसकी वैलेंसी कितनी है, फ्लोरीन का सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, तो उसको एक इलेक्ट्रॉन की नीड है टू कंप्लीट द ऑक्टेट। या फिर डायरेक्टली आप ऐसे भी कर सकते हो, eight minus seven equals to one, तो फ्लोरीन क्या है, वैलेंसी कितनी है, वन, तो इंटू हम कर देंगे वन।
Divided by two, seven minus five, two by two equals to one. तो lone Pair कितना आ गया यहाँ पर आपके पास वन, ठीक है। तो इसमें lone Pair आपके पास वन आ गया। Bond pair कितना है फाइव, ठीक है। Bond pair तो बहुत ईजी होता है, डायरेक्टली ही आपको पता चल जाता है। तो इस तरह से lone pair and bond pairs हम निकालते हैं। आयंस के केस में भी मैंने बता दिया कि जितना यहाँ पर नेगेटिव या पॉजिटिव होगा उसके अकॉर्डिंग आप प्लस या माइनस करोगे। अगर मान लेते हैं कि इसकी जगह प्लस टू होता तो प्लस टू का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी है, तो हम यहाँ पर फाइव माइनस टू करते, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को आपने यहाँ पर के साथ प्लस माइनस करना है इन केस ऑफ आयंस। बाकी मेन फॉर्मूला ये है Lone Pair ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकलते हैं, valence electron on the central atom, ठीक है, लिखना है। अगर आयन है तो उसके साथ प्लस माइनस करना है इलेक्ट्रॉन्स अकॉर्डिंगली, माइनस करना है नंबर ऑफ बॉन्डेड एटम्स जितने हैं, बॉन्डेड एटम्स मतलब जितने आपको यहाँ पर दिख रहे हैं उसके साथ जुड़े हुए, इनटू उन बॉन्डेड एटम्स की वैलेंसी से मल्टीप्लाई करना है। अब वैलेंसी कैसे निकलती है वो मैंने आपको बता दिया है, और होल को डिवाइड करना है टू से and will get our lone pairs, कितने number of lone pairs and bond pair कैसे होते हैं, जितने ये डायरेक्टली आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं, जितने एटम्स आपको लिंक दिखाई दे रहे हैं सेंट्रल एटम से, वो डायरेक्टली आपके बॉन्ड, Bond pairs कहलाते हैं, ठीक है। तो ये Lone Pair कहाँ निकल रहे हैं, सेंट्रल, सेंट्रल एटम पर निकल रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही यूजफुल ट्रिक है for finding lone pair and bond pair of electrons. Thank you so much.